नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। मुंबई की श्रम न्यायालय ने एसटी महामंडल की हड़ताल को अवैध माना है। इसके साथ ही करीब ढाई महीने से अधिक समय से जारी एसटी कर्मचारियों की हड़ताल सवालों के घेरे में आ गई है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर अनर्गल बयानबाजी को लेकर भाजपा नेताओं ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले पर चौतरफा हमला बोला है। तो अकोला के एसबीआई बैंक में चोरी की कोशिश करने वाले दो आरोपियों को नई मुंबई पुलिस की अपराध शाखा ने रायगढ़ जिले के खारघर इलाके से गिरफ्तार किया है। इसी बीच 26 जनवरी के बाद कोरोना टास्क फोर्स की बैठक में राहत देने के साथ-साथ स्कूल कॉलेज खोलने पर निर्णय लेने की संभावना है। राज्य सरकार मान रही है कि कोरोना की तीसरी लहर धीरे-धीरे खत्म हो रही है, इसीलिए पाबंदियों में राहत देने पर विचार करना चाहिए। उधर ठाणे पुलिस की अपराध शाखा के हत्थे चढ़े व्यक्ति ने खुलासा किया है कि शादी के बहाने उसने 14 महिलाओं से करीब 1 करोड़ रुपए की ठगी की है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। करीब ढाई महीने से अधिक समय से एसटी कर्मचारियों की हड़ताल चल रही है। एसटी कर्मचारी संगठन महामंडल के राज्य सरकार में विलीनीकरण के मुद्दे को लेकर हड़ताल पर है। कर्मचारियों की मांग है कि उन्हें राज्य सरकार के कर्मचारियों जैसा माना जाए। इसी बीच मुंबई की श्रम न्यायालय ने महामंडल की हड़ताल को अवैध माना है। कोर्ट का मानना है कि हड़ताल को लेकर कर्मचारी संगठनों की ओर से सही तरीके से नोटिस नहीं जारी की गई है। दरअसल हड़ताल पर रोक लगाने के मांग को लेकर महामंडल ने कोर्ट में आवेदन दायर किया था। सुनवाई करते हुए अदालत ने कहा कि ऐसा कैसे कर सकते हैं। कानून के मुताबिक हड़ताल पर जाने से पहले कर्मचारियों को छह सप्ताह पहले नोटिस देना जरूरी है। लिहाजा एसटी कर्मचारियों की हड़ताल क्यों न अवैध माना जाए। एसटी की ओर से पैरवी करने वाले अधिवक्ता जीएस हेगड़े ने बताया कि विस्तृत आदेश नहीं उपलब्ध हो पाया है। इसी बीच सोमवार को भी एसटी महामंडल प्रशासन ने 304 हड़ताली कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया है। अब तक तीन हजार आठ सौ बासठ कर्मचारी बर्खास्त किए जा चुके हैं, जबकि 11,024 कर्मचारियों को निलंबित किया गया है। अभी तक 6,029 कर्मचारियों को बर्खास्त करने के लिए कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले भाजपा के निशाने पर हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर उनके दिए एक कथित बयान पर भाजपा नेताओं ने चौतरफा हमला बोला है। विधानसभा में विपक्ष के नेता देवेंद्र फडणवीस ही नहीं, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने भी जमकर क्लास ली। फडणवीस ने कहा कि केवल शारीरिक ऊंचाई से काम नहीं चलता है, वैचारिक और बौद्धिक ऊंचाई भी होनी चाहिए।
पाकिस्तान की सीमा से करीब पंजाब में प्रधानमंत्री का काफिला 20 मिनट तक रुका रहा और पंजाब में कांग्रेस के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने इस घटना का संज्ञान भी नहीं लिया। अब पटोले मोदी को मारने की धमकी दे रहे हैं। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल ने कहा कि पटोले ने कार्यकर्ताओं से बोलते समय प्रधानमंत्री को मारने और गाली देने की धमकी दी है। भाजपा इसको सहन नहीं करेगी। भाजपा के कार्यकर्ता हर जिले में पटोले के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराएंगे। यदि पुलिस ने शिकायत दाखिल नहीं की तो भाजपा अदालत में जाएगी। पाटिल ने भाजपा के सभी जिला अध्यक्षों को पटोले को आक्रामक रूप से जवाब देने के निर्देश दिए हैं। पटोले ने कहा कि केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने इस तरह का एक बयान दिया था, जिसके खिलाफ राज्य की पुलिस ने कार्रवाई की थी, लेकिन पटोले ने प्रधानमंत्री के काफिले को रोकने की घटना के पीछे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का हाथ होने संबंधी बयान दिया था, फिर भी पुलिस कार्रवाई नहीं कर रही है। अकोला के एसबीआई बैंक में चोरी की कोशिश करने वाले दो आरोपियों को नई मुंबई पुलिस की अपराध शाखा ने रायगढ़ जिले के खारघर इलाके से गिरफ्तार किया है। आरोपियों को जाल बिछाकर पेठपाड़ा गांव से दबोचा गया। गिरफ्तार आरोपियों के नाम सौदागर शेख और शेरशाह शेख है। सौदागर पश्चिम बंगाल के मालदा, जबकि शेरशाह झारखंड के साहेबगंज का रहने वाला है। दोनों आरोपियों ने अपने एक और साथी के साथ मिलकर अकोला में स्थित डॉक्टर पंजाबराव देशमुख कृषि विश्वविद्यालय परिसर में स्थित स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की शाखा में ग्रिल तोड़कर चोरी की कोशिश की थी, लेकिन लॉकर मजबूत होने के चलते आरोपी अपने मंसूबे में कामयाब नहीं हो पाए थे। आरोपी बैंक में लगे सीसीटीवी और डीवीआर अपने साथ ले गए थे। बीते 25-26 दिसंबर की रात हुई वारदात की जानकारी मिलने के बाद अकोला की एमआईडीसी पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर छानबीन शुरू की और परिसर और दूसरे इलाकों में लगे सीसीटीवी की जांच कर आरोपियों की पहचान की। साथ ही उनके खारघर इलाके में आने की जानकारी मिली। इसके बाद नई मुंबई पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस के मुताबिक आरोपियों पर चार घंटे तक नजर रखने के बाद दबोचा गया। सौदागर के खिलाफ कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। पकड़े गए आरोपियों को मामले की छानबीन कर रही अकोला पुलिस के हवाले कर दिया गया है। राज्य सरकार मान रही है कि कोरोना की तीसरी लहर धीरे धीरे खत्म हो रही है, इसलिए पाबंदियों में राहत देने पर विचार करना चाहिए। 26 जनवरी के बाद कोरोना टास्क फोर्स की बैठक में राहत देने के साथ साथ स्कूल कॉलेज खोलने पर निर्णय लेने की संभावना है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने माना कि बच्चों में कोरोना संक्रमण के मामले कम है और शिक्षा का नुकसान हो रहा है, इसलिए स्कूल कॉलेज खोलने पर जल्द ही मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे निर्णय लेंगे। टोपे ने कहा कि फिलहाल राज्य में कोरोना के एक्टिव केसों की संख्या दो दशमलव पैंसठ लाख है, इसीलिए हम इकतीस जनवरी के बाद स्कूल खोलने पर विचार करेंगे। अभी पंद्रह दिन है, तब तक तो पूरी स्थिति साफ हो जाएगी। बच्चों के माता पिता भी स्कूल खोलने की मांग लगातार कर रहे हैं। राज्य के पंद्रह जिलों में टीकाकरण का काम बहुत धीमी गति से चल रहा है। ये वही जिले हैं जहां कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं। सरकार इस पर भी विचार कर रही है कि जिन जिलों में मरीज कम है और टीकाकरण का प्रमाण ज्यादा है, वहां पर प्रतिबंध खत्म किए जाए, लेकिन जिन जिलों में मरीज ज्यादा आ रहे हैं वहां ढील न दी जाए। सरकार का जोर टीकाकरण बढ़ाने पर भी है। टोपे का कहना है कि राज्य में जल्द ही पंद्रह साल से ऊपर वाले सभी का टीकाकरण पूरा होने की उम्मीद है।
ठाणे पुलिस की अपराध शाखा ने पिछले दिनों एक 29 वर्षीय विवाहित व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। इस शख्स पर आरोप है कि खुद को इसरो और नासा का वैज्ञानिक बताते हुए इसने मैट्रिमोनियल साइट्स पर एक नकली प्रोफाइल बनाई और कथित तौर पर शादी के बहाने चौदह महिलाओं के साथ धोखाधड़ी करके एक करोड़ रुपए ठग लिए। आरोपी आदित्य उर्फ नवुश उर्फ तन्मय म्हात्रे के निशाने पर मुंबई, ठाणे, कल्याण, रायगढ़, नवी मुंबई की हाई प्रोफाइल महिलाएं रही। गिरफ्तारी में आरोपी ने हैरत अंगेज राज उगले हैं। उसने बताया कि मैं पहले दोस्ती करता था और फिर मीठी बातों में लेकर किसी न किसी बहाने रकम की मांग करता था। एक ने झांसे में आकर चौदह लाख तीन हजार रुपए दिए थे, फिर जब पच्चीस लाख की मांग की तो वो पुलिस थाने पहुंच गई। उसने बताया कि महाराष्ट्र ही नहीं, बाहर के राज्यों में भी कई युवतियों के साथ उसने इसी तरह से धोखाधड़ी की है। पुलिस के अनुसार आरोपी शादीशुदा है और उसका एक बच्चा भी है। वो बेरोजगार है, इसलिए उसने जल्दी पैसा कमाने के लिए ये तरीका अपनाया। वो ज्यादातर तीस वर्ष से अधिक उम्र की महिलाओं को निशाना बनाता था, क्योंकि इस उम्र में जल्द ही शादी करनी होती है। खुफिया एजेंसियों को गणतंत्र दिवस पर संभावित आतंकी साजिश के बारे में अलर्ट मिला है। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य गणमान्य व्यक्तियों की जान को खतरा बताया गया है। तो आंध्र प्रदेश में एक व्यक्ति ने बलि चढ़ाने के दौरान बकरे को छोड़ उसे पकड़ने वाले की गर्दन ही काट दी है। वहीं पंजाब में अवैध रेत खनन कंपनियों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के तहत प्रवर्तन निदेशालय ने छापेमारी की है। उनमें से एक सीएम चरणजीत सिंह चन्नी के भतीजे के भी है। इसी बीच पिछले 14 जनवरी से स्थिति ने करवट ली है और अब नए कोरोना मरीजों की तुलना में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या ज्यादा है। उधर चीनी मांझे से एक युवती की गला कट जाने से हुई मौत के बाद मध्य प्रदेश के उज्जैन में चाइनीज मांझा बेचने वाले तीन आरोपियों के अवैध घरों पर शिवराज सरकार का बुलडोजर चला है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ। खुफिया एजेंसियों को गणतंत्र दिवस पर संभावित आतंकी साजिश के बारे में अलर्ट मिला है। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अन्य गणमान्य व्यक्तियों की जान को खतरा बताया गया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक नौ पन्नों की खुफिया जानकारी में पीएम मोदी और उन हस्तियों के लिए खतरा बताया गया है जो भारत के पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होंगे। गणतंत्र दिवस पर पांच मध्य एशियाई देशों कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज्बेकिस्तान के नेताओं को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किए जाने की संभावना है। नोट में बताया गया है कि ये खतरा पाकिस्तान, अफगानिस्तान के बाहर स्थित गुटों से है। रिपोर्ट के मुताबिक आतंकी संगठनों का उद्देश्य बड़ी हस्तियों को टारगेट करना, सार्वजनिक सभाओं, महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों और भीड़भाड़ वाले इलाकों में अशांति फैलाना है। ड्रोन से भी हमले की कोशिश की जा सकती है। इनपुट में कहा गया है कि आतंकी खतरे के पीछे Lashkar e Taiba, the resistance force, Jaish e Mohammed, Harkat ul Mujahideen और हिज्ब उल मुजाहिदीन जैसे आतंकी संगठन है। इनपुट में कहा गया है कि पाकिस्तान में स्थित खालिस्तानी समूह भी पंजाब में आतंक फैलाने के लिए कैडरों को जुटा रहे हैं। वे पंजाब और अन्य राज्यों में टारगेटेड अटैक की भी योजना बना रहे हैं।
आंध्र प्रदेश से हैरान करने वाला मामला सामने आया है। वहां त्योहार के अवसर पर बकरे की बलि चढ़ाई जा रही थी, लेकिन जो शख्स बकरे की गर्दन काटने वाला था उसने बकरे की बजाय उस शख्स की गर्दन काट दी जो बकरे को पकड़े हुए था। ये घटना चित्तूर की है। रिपोर्ट के मुताबिक यहाँ स्थित वलसापल्ले के एक मंदिर में संक्रांति के अवसर पर बलि का आयोजन किया जा रहा था। आसपास के लोग हर साल संक्रांति समारोह के दौरान यहाँ जानवरों की बलि देते हैं और स्थानीय येलम्मा मंदिर में चढ़ाते हैं। हमेशा की तरह इस बार भी कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा था। एक बकरे को लाया गया जिसकी बलि चढ़ाई जानी थी। बकरे की गर्दन काटने वाले का नाम था चलापथी। बकरे को सुरेश नामक व्यक्ति ने पकड़ा और चलापथी उसे काटने के लिए आगे बढ़ा और बकरे की जगह सुरेश की गर्दन काट दी। वह लथपथ होकर वहीं गिर गया। रिपोर्ट में पुलिस अधिकारी के हवाले से बताया गया कि आरोपी नशे में था और उसने शराब पी रखी थी। उधर खून से लथपथ सुरेश को पास ही में स्थित मदनपल्ले के सरकारी अस्पताल में ले जाया गया, जहां उसने दम तोड़ दिया। पुलिस ने बताया कि नशेड़ी आरोपी को पकड़ लिया गया है। मृतक सुरेश शादीशुदा था और उसके दो बच्चे भी हैं। पंजाब में अवैध रेत खनन कंपनियों के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के तहत प्रवर्तन निदेशालय ने छापेमारी की है। एजेंसी की ओर से जिन लोगों पर छापेमारी की गई है उनमें से एक राज्य के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी का भतीजा भूपिंदर सिंह हनी भी है। उसके 10 अन्य ठिकानों पर भी छापेमारी की कार्रवाई की गई है। पंजाब में वोटिंग से कुछ सप्ताह पहले इस एक्शन से राजनीति तेज होने के आसार बढ़ गए हैं। ईडी की इस छापेमारी को कांग्रेस ने भाजपा के नेतृत्व वाली केंद्र सरकार का चुनावी दांव बताया है। पंजाब चुनाव में कांग्रेस की मीडिया प्रभारी अलका लांबा ने ट्वीट किया है कि चुनाव के दौरान भाजपा सरकार सीबीआई, ईडी और आरटी रेट्स का भी इस्तेमाल करती है। दरअसल सीएम चन्नी की बढ़ती लोकप्रियता से भाजपा डर गई है, इसलिए अब वह अपनी बी टीमों के जरिए छापेमारी जैसे काम कर रही है। बता दें कि पंजाब में ड्रग्स माफिया के अलावा रेत माफिया का भी मुद्दा हमेशा से ही चुनावी मुद्दा रहा है। ऐसे में इस छापेमारी के चलते भाजपा की ओर से कांग्रेस को घेरा जा सकता है। पंजाब की 117 सीटों पर एक ही राउंड में 20 फरवरी को मतदान होना है। इससे पहले राज्य में 14 फरवरी को मतदान होना तय था, लेकिन रविदास जयंती के चलते कांग्रेस सभी दलों ने चुनाव को टालने की मांग की थी। नए साल के आगाज के साथ ही राजधानी दिल्ली में कोरोना के नए मरीजों की संख्या में इजाफा दर्ज हो रहा था। हालांकि ठीक होने वालों का औसत काफी कम था, लेकिन पिछले 14 जनवरी से स्थिति ने करवट ली है और अब नए मरीजों की तुलना में ठीक होने वाले मरीजों की संख्या ज्यादा है। यही वजह है कि 13 जनवरी को एक्टिव केस बढ़कर चौरानवे हजार तीन सौ साठ तक पहुंच जाने के बाद इसमें कमी शुरू हो गई है और 17 जनवरी को इसकी संख्या तिरासी हजार नौ सौ बयासी पर आ चुकी है। पिछले चार दिनों में लगभग दस हजार से अधिक एक्टिव मामले में कमी हुई है, जो राहत के संकेत है। रोजाना आने वाले कोरोना के नए मामले से ज्यादा मरीज अब ठीक हो रहे हैं। सिर्फ 13 जनवरी को दिल्ली में अब तक महामारी के दो साल के दौरान किसी एक दिन में सबसे बड़ी संख्या में अट्ठाईस हजार आठ नए मरीजों की पुष्टि हुई है और एक्टिव मरीज बढ़कर चौरानवे हजार एक सौ साठ तक पहुंचे। रिपोर्ट पर गौर करें तो 1 जनवरी से लेकर 13 जनवरी तक नए मरीजों की संख्या, ठीक होने वाले मरीजों की संख्या रोजाना अधिक रही है। पहली बार इस बार 14 जनवरी को इस ट्रेंड में बदलाव दिखा और नए मरीज चौबीस हजार तीन सौ तिरासी की तुलना में छब्बीस हजार दो सौ छत्तीस मरीज ठीक हुए। देश के अन्य भागों में भी कुछ ऐसे ही संकेत मिल रहे हैं। मध्य प्रदेश के उज्जैन में चाइनीज मांझा बेचने वाले तीन आरोपियों के अवैध घरों पर शिवराज सरकार का बुलडोजर चला है। यहाँ चीनी मांझे से एक युवती की गला कट जाने से हुई मौत के एक दिन बाद पुलिस ने तीनों आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया था। युवती की मौत के बाद सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कड़ी कार्रवाई के निर्देश दिए थे। जिलाधिकारी ने बताया कि हमने चाइनीज मांझे की बिक्री पर रोक लगाने के लिए धारा 144 के आदेश सर्कुलेट किए थे, लेकिन बिक्री बंद नहीं हुई। इसके बाद जब आरोपियों के यहाँ से बड़ी मात्रा में चाइनीज मांझा बरामद हुआ और उनकी हिस्ट्री शीट भी खंगाली गई तो हमने कड़ी कार्रवाई करने का फैसला किया। इसी के तहत प्रतिबंधित मांझे की बिक्री को रोकने के लिए हमने उनके अवैध घरों को ध्वस्त कर दिया है। बता दें कि उज्जैन शहर के माधव नगर पुलिस थाने इलाके में जीरो पॉइंट पुल पर पतंग के चाइनीज मांझे से स्कूटी पर जा रही बीस वर्षीय नेहा अंजना की गला कट जाने से मौत हो गई थी। घटना पर संज्ञान लेते हुए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बाजार में बिक रहे इस खतरनाक मांझे की जांच करने और कड़ी कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। भारत को खुरासान में शामिल करने का सपना देखने वाला खुरासान का पूर्व सरगना असलम फारूकी मारा गया है। बताया जा रहा है कि आपसी संघर्ष में उसे गोली मारी गई है। वहीं संयुक्त अरब अमीरात के एक मुख्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर तीन ईंधन टैंकरों में हुती विद्रोहियों ने विस्फोट कर दिया है। इसमें दो भारतीय नागरिकों समेत तीन लोगों की मौत हुई है। तो अमेरिका में कल से 5G तकनीक शुरू किया जाना है। इससे पहले देश की तमाम बड़ी एयरलाइंस ने बाइडन प्रशासन से कहा है कि वह इस मामले में हस्तक्षेप करे और इसे कुछ समय के लिए टाल दे। इसी बीच आधुनिक तकनीक की सहायता से दो भाइयों ने अमेरिका से बैठे-बैठे अपने कानपुर स्थित घर को लूटने से बचा लिया। तो अमेरिका में कोविड महामारी की शुरुआत के बाद मौजूदा दौर में बच्चे सबसे ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं। वहां संक्रमण और तेज होने की आशंका है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
खुरासान के पूर्व सरगना असलम फारूकी की देश के उत्तरी इलाके में गोली मारकर हत्या कर दी गई है। वह भारत को भी खुरासान में शामिल करने का सपना देखता था। असलम फारूकी के मौत की पुष्टि स्थानीय लोगों और आतंकी के परिवार के सदस्यों ने भी की है। बताया जा रहा है कि गोलीबारी की यह घटना उत्तरी अफगानिस्तान में हुई है। जांच में यह भी खुलासा हुआ है कि फारूकी की मौत एक संघर्ष में हुई है, जबकि ऐसी भी खबरें हैं कि वह आपसी संघर्ष में मारा गया। असलम फारूकी काबुल में एक सिख गुरुद्वारे और एक अस्पताल में हुए नरसंहार सहित कई हमलों का मास्टरमाइंड था। काबुल गुरुद्वारे में हमले की जिम्मेदारी लेते हुए कश्मीर के मुसलमानों के लिए उसने बदला लेने का हवाला दिया था। इसमें एक भारतीय नागरिक सहित कई अफगान सिख मारे गए थे। असलम फारूकी को पिछले साल अप्रैल में अफगान सुरक्षा बलों ने गिरफ्तार किया था, लेकिन जब तालिबान ने 15 अगस्त को काबुल पर कब्जा कर लिया तो उन्होंने बगराम जेल से सभी आतंकवादियों को रिहा कर दिया।
फारूकी को भी रिहा कर दिया गया था। अफगान सुरक्षा बलों की हिरासत में रहते हुए असलम फारूकी ने आईएसआई के साथ अपने संबंधों को कबूल किया था। लिहाजा पाकिस्तान उसके प्रत्यर्पण के लिए बेताब था। बहरहाल फारूकी की जगह पर अबू अमर खुरासानी जुलाई 2019 से आईएसके का सरगना बन गया है। संयुक्त अरब अमीरात के एक मुख्य अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर तीन ईंधन टैंकरों में विस्फोट हो गया। इसमें दो भारतीय नागरिकों समेत तीन लोगों की मौत हो गई और छह अन्य घायल हो गए। अबू धाबी पुलिस ने इसके लिए ड्रोन हमले को जिम्मेदार ठहराया है। यमन के हूती विद्रोहियों ने इस हमले की ज़िम्मेदारी ली है। हूती के सैन्य प्रवक्ता याहिया सरेई ने कहा कि उनके समूह ने यूएई के अंदर तक हमला किया है। दरअसल यमन के बड़े हिस्से पर हूती विद्रोहियों ने कब्जा किया हुआ है। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त सरकार की बहाली के लिए सऊदी अरब की अगुवाई वाला सैन्य गठबंधन हूतियों के खिलाफ लड़ रहा है। यमन के गृह युद्ध में लड़ाई के लिए यूएई सऊदी गठबंधन में 2015 में शामिल हो गया था। यूएई ने हाल के हफ्तों में यमन में हूती ठिकानों के खिलाफ अपने हवाई अभियान को तेज कर दिया है। हूती विद्रोहियों ने कहा था कि वह इसके खिलाफ जवाबी कार्रवाई करेगा। सोमवार को वे हमलों को इसी कार्रवाई का हिस्सा माना जा रहा है। हूती उत्तरी यमन में सुन्नी इस्लाम की सलाफी विचारधारा के विस्तार के विरोध में है। यमन अब युद्ध का मैदान बन चुका है। यहाँ सऊदी अरब, यूएई की सेनाओं का मुकाबला हूती विद्रोहियों से है। अमेरिका में कल से 5G तकनीक शुरू किया जाना है। इससे पहले देश की तमाम बड़ी एयरलाइंस ने बाइडन प्रशासन से कहा है कि वह इस मामले में हस्तक्षेप करे और इसे कुछ समय के लिए टाल दे। एयरलाइन कंपनियों ने चेतावनी भी दी है कि इसके परिणाम नुकसानदायक हो सकते हैं। दरअसल 5G तकनीक से एयरलाइंस की फ्रीक्वेंसी में बाधाएँ आने की आशंका है। करीब 10 एयरलाइंस कंपनियों के प्रतिनिधियों ने एक पत्र लिखकर बाइडन प्रशासन से कहा है कि एयरपोर्ट्स के नज़दीक 5G तकनीक के शुरू होने पर कुछ दिन के लिए लगाम लगाई जानी चाहिए। पत्र के अनुसार एयरलाइंस और टेलीकम्युनिकेशन इंडस्ट्री के बीच बातचीत चल रही है। इस बातचीत के बाद ही 5G तकनीक को शुरू करने को कुछ दिनों के लिए टाला गया था, लेकिन अब वह समय इसी हफ़्ते पूरा हो रहा है। माना जा रहा है कि अगर 5G तकनीक लागू हुई तो फिर करीब 1100 फ्लाइट की उड़ान रद्द हो सकती है और लगभग एक लाख यात्री प्रभावित हो सकते हैं। इसका असर न सिर्फ़ यात्रियों पर पड़ेगा, बल्कि कार्गो उड़ानें भी प्रभावित हो सकती है। फेडरल अधिकारियों की तरफ़ से इस हफ़्ते 5G तकनीक के शुरू होने से पहले कमर्शियल एयरलाइंस पर तमाम प्रतिबंध हटाए जा रहे हैं। आधुनिक तकनीक की सहायता से दो भाइयों ने अमेरिका से बैठे बैठे अपने कानपुर स्थित घर को लूटने से बचा लिया। जानकारी के अनुसार कानपुर के श्याम नगर निवासी हरिओम अवस्थी, विजय अवस्थी अमेरिका में इंजीनियर के पद पर तैनात है। उन्होंने अपने घर को सुरक्षित रखने के लिए मोशन सेंसर कैमरा लगाए हैं। सोमवार देर रात उनके घर में कुछ चोर घुस गए, जो कैमरे में कैद हो गए।
अमेरिका से विजय ने पड़ोसी को फोन कर बताया कि उनके घर में चोर घुसे हैं। सूचना से इलाके में हड़कंप मच गया। आनन फानन में डीसीपी पूर्वी के साथ भारी संख्या में फोर्स पहुंची। मुठभेड़ में एक चोर को पैर में गोली लगी है। विजय की बर्रा और यशोदानगर में दो बहनें रहती है। उन्होंने बताया कि रात करीब 12 बजे भैया का फोन आया था। नेट ऑफ होने की वजह से उन्हें पता नहीं चला। जब देखा तो फौरन उनसे बात की, जिस पर पता चला कि घर में चोर घुसे हैं। इसके बाद ही वह चाबी लेकर श्यामनगर पहुंची। पुलिस ने चाबी से घर का ताला खोलकर पूरे घर की तलाशी ली। डीसीपी पूर्वी ने बताया, घायल अवस्था में एक बदमाश को हैलट अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बाकी दो फरार हो गए हैं। पुलिस ने दोनों भाइयों की तारीफ की है। कोविड के बच्चों पर अधिक प्रभावी नहीं होने की आम धारणा के विपरीत अमेरिका में कोविड महामारी बच्चों की दुश्मन बनी हुई है, जो पूरी दुनिया के लिए खतरे का संकेत है। United State Center for Disease Control and Prevention के आंकड़ों के मुताबिक अमेरिका में कोविड महामारी की शुरुआत के बाद मौजूदा दौर में बच्चे सबसे ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं। गंभीर कोविड संक्रमण की वजह से अमेरिका में हर दिन 17 वर्ष से कम उम्र के आठ सौ तिरानवे बच्चे अस्पताल में भर्ती हो रहे हैं। सीडीसी के आंकड़ों से पता चला है कि देश में 1 अगस्त 2020 से 13 जनवरी 2022 के दौरान 17 वर्ष या इससे कम उम्र के नब्बे हज़ार से अधिक बच्चों को अस्पताल में भर्ती कराया जा चुका है। इनमें भी ज़्यादातर बच्चे नवजात से लेकर 4 वर्ष की उम्र के हैं, जिनका टीकाकरण शुरू नहीं किया गया है। हालांकि सीडीसी का दावा है कि अब भी बच्चों की अस्पताल में भर्ती होने की कुल दर वयस्कों की तुलना में काफ़ी कम है, लेकिन यह भी आशंका है कि आने वाले हफ्तों में बच्चों में कोविड संक्रमण और तेजी से बढ़ेगा, जिससे उनके अस्पताल में भर्ती होने की दर भी बढ़ेगी। सटीक आंकड़े इसलिए जारी नहीं किए जा रहे हैं ताकि बच्चों को लेकर अभिभावकों में गैर ज़रूरी चिंताएं और तनाव नहीं बढ़े।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews। नमस्कार।